नमस्कार, न्यूज क्लिक के खोज खबर कार्यक्रम में आप सबका स्वागत है। हमें इस बात का सुकून है कि गोवा और मणिपुर को भाजपा महाराष्ट्र में नहीं दोहरा पाई, लेकिन जिस तरह से इस बार रात के अंधेरे में उसने महाराष्ट्र में Devendra Fadnavis को दोबारा मुख्यमंत्री बनाने की साजिश रची, इसके लिए जिस तरह से संविधान की खुलेआम धज्जियां उड़ाई गईं, वह हम सब देश के नागरिकों के लिए खतरे की घंटी है। ध्यान रहे कि इसमें जिस तरह से तीन संवैधानिक पदों का दुरुपयोग किया गया, तीन संवैधानिक पद, महाराष्ट्र के राज्यपाल बी एस कोश्यारी से लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और राष्ट्रपति Ram Nath Kovind के पद का जिस तरह से खुलेआम संविधान के खिलाफ इस्तेमाल किया गया, उससे कम से कम एक बात बिल्कुल साफ हो जाती है कि सत्ता हासिल करने के लिए भाजपा कुछ भी करने को उतारू है। अगर महाराष्ट्र के विधायक बिक गए होते तो भारतीय मीडिया Amit Shah की चाणक्य नीति का गुणगान पूरी बेशर्मी से कर रहा होता। लेकिन अभी तो हमारे बचपन की, हमने जो बचपन में अपनी किताबों में एक कविता पढ़ी, अंग्रेजी की कविता है, Humpty Dumpty had a great fall का नज़ारा देखने को आ, मिला, जिसे टेलीग्राफ अखबार ने ग्रम्टी डम्टी के गिरने से जोड़ा और बहुत ही मजबूती से उसने मोदी और कोविंद का फोटो छापा और वहां नीचे लिखा कि संविधान दिवस पर ये दोनों जो पद हैं ये सीधे-सीधे घेरे में आए। फिलहाल महाराष्ट्र में सत्ता के नंगे नाच और अपने विधायकों को भेड़ बकरी की तरह भाजपा के शेर से बचाने के लिए जिस तरह से पांच सितारा होटल में एक जगह से लेकर दूसरी जगह तक सुरक्षित बाड़े में रखने की जो तस्वीरें आ रही थी, वे बेहद चिंताजनक हैं। उससे लगता है कि जो लोकतंत्र में जिन लोगों को हम चुन रहे हैं उनका वैचारिक स्तर क्या है, उनमें अपने प्रति, विचार के प्रति, अपनी पार्टी के प्रति और सबसे ज्यादा जिस जनता ने उन्हें चुना है उसके प्रति कितना कमिटमेंट है। ऐसा लगता है जैसे भेड़ बकरी की तरह अगर इन्हें सुरक्षित ना रखा जाए तो यह तुरंत उस तरफ जा, चले जाएंगे। यह महाराष्ट्र में ही नहीं हुआ, इससे पहले भी हमने देखा है कि तमाम जगहों पर, चाहे वो कर्नाटक हो, अभी हमने देखा तुरंत इससे पहले हरियाणा में, हर जगह जैसे ही चुनावी नतीजे आते हैं और थोड़ी दुविधा रहती है सरकार बनाने में, पक्ष विपक्ष अपने अपने विधायकों को बाड़े में बंद करता है।
मानो बाड़ा ना हो तो खुली छूट है बिक्री की। इन तस्वीरों के बीच एक ऐसे विधायक से मिलना जरूरी है जिसके बारे में पक्ष हो या विपक्ष, सब जानते थे कि इन्हें खरीदा नहीं जा सकता। और दिलचस्प बात है कि सारी उठापटक जब चल रही थी, सारे रिपोर्टर, मीडिया एक पांच सितारा होटल से दूसरे पांच सितारा होटल के चक्कर काट रहे थे, कई जगह जो विधायक थे उन्हें रेस्क्यू कराया जा रहा था। ऐसे में महाराष्ट्र का जो एक विधायक है वो बहुत ही निश्चिंत थे, बहुत आराम से धरना मीटिंग कर रहे थे, लोगों से घुल मिल रहे थे। आप इनका नाम जानते हैं? इनका नाम है विनोद निकोले। यह महाराष्ट्र के दहानू विधानसभा सीट से माकपा CPIM के विधायक हैं। विनोद निकोले के बारे में आज की तारीख में हमें जानना बेहद जरूरी है और लोगों को बताना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि वह इस गहन अंधकार में एक आस की किरण की तरह चमक रहे हैं। भारतीय लोकतंत्र में जहां एक-एक विधायक की कीमत सौ-सौ करोड़ और उससे ज्यादा भी लगाई जा रही है, जैसा कि हमने कर्नाटक में कम से कम कुछ प्रमाण मिले थे जहां पता चला था कि जो येदियुरप्पा हैं वो विधायकों को खरीदने के लिए कितनी बोलियां लगा रहे हैं। ऐसे में विनोद एक ऐसे विधायक हैं जो दहानू में ही पहले वड़ा पाव बेचते थे, कम्युनिस्ट पार्टी के लंबे समय तक मेंबर रहे, कम्युनि-, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी माकपा CPIM के सदस्य रहे, होल टाइमर हैं और जिनकी घोषित संपत्ति सिर्फ इक्यावन हजार रुपए है। जी हाँ, इक्यावन हजार रुपए। होटल में ले जाने का निमंत्रण तो आया, लेकिन उन्होंने साफ-साफ मना कर दिया और उन्होंने कहा कि इस तरह की किसी भी बाड़ेबंदी के वो खिलाफ हैं, क्योंकि जनता को उन पर भरोसा है और उन्हें जनता की ताकत पर। अखिल भारतीय किसान सभा की मीटिंगों में वे भाषण दे रहे थे। हमारे और आपके दिमाग में सवाल उठना चाहिए कि आखिर विनोद जैसे विधायक बाकी लोग क्यों नहीं हो सकते? बाकी विधायकों के पास यह रीढ़ की हड्डी क्यों नहीं है? यह एक बड़ा सवाल है, यह विचारधारा का सवाल है। लोकतंत्र को विधायकों की खरीद फरोख्त की मंडी में जो लोग तब्दील कर रहे हैं, जब सीधे-सीधे जब चुनाव होते हैं तो यह दावा किया जाता है मीडिया में कि अगर दो तीन विधायक हैं, उनकी कमी पड़ रही है बहुमत के लिए, तो Amit Shah उर्फ मीडिया द्वारा बनाए गए चाणक्य बहुत आराम से इस चीज को मैनेज कर सकते हैं। और इस बात पे बहुत ही गर्व महसूस करवाया जाता है। जिस तरह से दुष्यंत चौटाला जब मिलते हैं, तुरंत उसके बाद उनके पिता को जेल से छूट मिल जाती है। ये जो सारी डील है, यह रात के अंधेरे में नहीं हो रही, यह खुले में हो रही है। ऐसे में इस तमाम खरीद फरोख्त और लोकतंत्र की हत्या करने पर उतारू जो राजनीति है, उसका जवाब है विनोद निकोले। इनकी निष्ठा, लोकतंत्र के प्रति इनकी आस्था को एक मिसाल के तौर पर पेश किया जाना चाहिए। बहरहाल, कर्नाटक के बाद महाराष्ट्र में भाजपा की खरीद फरोख्त की जो क्षमता है, जो उसकी क्रय क्षमता है और अजय छवि, दोनों को ही थोड़ा बहुत ध्वस्त किया है। Amit Shah के नेतृत्व में यह दम्भ आ गया कि किसी को भी, किसी भी विधायक, किसी भी सांसद, किसी भी नेता को खरीदा जा सकता है या किसी को भी सीबीआई, ईडी या तमाम जो एजेंसियां हैं उनके नाम पर उनका खौफ दिखाकर तोड़ा जा सकता है। यह कुछ तो रुका है। अधिकांश मामलों में हो सकता है कि वे सफल हुए हों, लेकिन भारतीय लोकतंत्र में अभी कुछ अपवाद हैं। महाराष्ट्र एक ऐसा ही अपवाद अभी तक दिखाई दे रहा है। ऐसा कब तक रहेगा यह तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन कम से कम एक चीज तो साफ है कि महाराष्ट्र ने मोदी और शाह की जोड़ी को जवाब दिया है। कुछ अहम सवाल जो हमारे सामने नई सरकार को लेकर हैं। अभी तक शिवसेना भाजपा के सारे अपराधों में शामिल थी, उसकी संगी साथी थी। अब कैसे वो इन दागों को धोएगी? क्योंकि दाग धोने की और क्लीन चिट देने की जो मशीन है वह तो सिर्फ अभी भाजपा ही के पास है, जैसा कि हमने इसमें भी देखा Ajit Pawar वाले मामले में। सबसे बड़ा सवाल जो मुझे लगता है इस समय नई सरकार जो शपथ लेगी, बनेगी, उसके सामने होगा और होना चाहिए, वह यह कि Bhima Koregaon में जिस तरह से महाराष्ट्र की भाजपा शिवसेना सरकार ने देश भर के अनगिनत मानवाधिकार कार्यकर्ताओं को, दलित आंदोलन के जो एक्टिविस्ट थे उन्हें निशाना बनाया था, उन्हें जेल में डाल रखा है, आखिर उस पर यह नई सरकार क्या करेगी, उसका क्या स्टैंड होगा? क्या सुधा भारद्वाज, अरुण फरेरा, वर्नॉन गोंजाल्वेस, सुधीर धालवे, महेश राउत, रोना विल्सन, वरवरा राव सहित अनेक लोगों को जिस तरह से Bhima Koregaon वाले मामले में बंद कर रखा है, उस पर जो ये नई सरकार है इसका जो स्टैंड है, क्या वह पिछली सरकारों से अलग होगा? क्योंकि अब कम से कम हम जानते हैं बतौर भारतीय नागरिक कि जिस तरह से लोग जेल में बंद होते हैं और जो निकाले जाते हैं, उसका सीधा सीधा संबंध पॉलिटिकल पावर से है। वह जब चाहती है कुछ लोगों को अंदर करना तो सारी की सारी मशीनरी उसी तरह से चलती है। तो सवाल ये है कि इन एक्टिविस्ट जिन्हें बंद किया गया है, जिन्हें जमानत तक नहीं दी जा रही है, इस पर जो नई सरकार शपथ ले रही है वह क्या करेगी, उसका स्टैंड क्या होगा। इसी तरह से जो दूसरा सवाल, बहुत बड़ा सवाल इस सरकार के सामने होगा कि किसानों की जो आत्महत्या का जो एपिक सेंटर के रूप में इस देश भर में या यूं कहिए कि दुनिया भर में महाराष्ट्र बदनाम है, उसकी पहली छवि यही है कि यहां पर सबसे बड़ी संख्या में किसानों की आत्महत्या हुई है। यहां पर कृषि अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए क्या यह सरकार नए और बड़े कदम, मौलिक कदम उठाएगी? यहां यह याद दिलाना बहुत जरूरी है कि महाराष्ट्र के नासिक से लेकर मुंबई तक किसानों ने ऐतिहासिक लॉन्ग मार्च किया था। राष्ट्रीय राजनीति में किसानों की मांग को एक अहम एजेंडे के तौर पर यहां के किसानों ने ही स्थापित किया था और इसके बाद किसानों ने देश भर से दिल्ली की तरफ कूच किया था। दिल्ली में पिछले साल नवंबर में ही संसद मार्ग पर यह मांग उठी थी कि किसानों की समस्याओं के समाधान के लिए संसद का एक विशेष सत्र बुलाया जाना चाहिए, जिसमें NCP के Sharad Pawar भी शामिल थे, कांग्रेस के Rahul Gandhi भी शामिल थे। सवाल यह है कि जो नई सरकार बन रही है जिसमें NCP और कांग्रेस शामिल है, क्या वह महाराष्ट्र की नई सरकार को इस मांग पर कुछ सोचने के लिए मजबूर करेगी या क्या यह नई सरकार का एजेंडा होगा? और सबसे बड़ा सवाल भारत के धर्मनिरपेक्ष ढांचे पर मंडराते खौफनाक खतरे का है। Shiv Sena की जो कुख्याति है वह एक उग्र राष्ट्र, हिंदू राष्ट्रवाद, दंगा फसाद कराने वाली पार्टी के तौर पर रही है। महाराष्ट्र हिंसक हिंदुत्व की प्रयोगशाला रही है। ऐसे में यह सरकार किस तरह से भारत के संविधान की रक्षा में योगदान करेगी, यह एक बड़ी चुनौती है। और आखिर में इस सरकार को चला पाना निश्चित तौर पर हम और आप जानते हैं कि बहुत ही टेढ़ी खीर होगी। विसंगतियां और कॉन्ट्रडिक्शन इसमें अंदर से ही हैं और फिर इसे गिराने के लिए मोदी और Amit Shah की जोड़ी, और यहाँ पर खास तौर पे हमें ध्यान रखना चाहिए कि नागपुर है, नागपुर में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है और पूरा जो उसका नेटवर्क है, यह इस सरकार को गिराने के लिए क्या कुछ किया जा सकता है, कहां से ये जो तीन पहिए की गाड़ी है इसे पलटी मरवाई जा सकती है, इसके बारे में मुझे लगता है कि आज की तारीख में 2019 में जब हम और आप बात कर रहे हैं हमें पता है कि क्या-क्या हो सकता है, बहुत ज्यादा कल्पना करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि भारतीय राजनीति इस समय जितनी भी कल्पना हो सकती है, बॉलीवुड और हॉलीवुड का जितना ड्रामा हो सकता है, जितनी अंडरकवर एग्रीमेंट्स हो सकते हैं, डील हो सकती हैं, उससे बहुत आगे पहुंच चुकी है। चलते चलते एक जरूरी बात, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 26 नवंबर यानी संविधान दिवस पर देश के नागरिकों को यह याद दिलाने की कोशिश की कि नागरिकों के, हम नागरिकों के कुछ कर्तव्य हैं जिन्हें उन्हें पूरा करना जरूरी है। क्या बात है मिस्टर प्राइम मिनिस्टर, आपको नागरिकों के कर्तव्य याद आ रहे हैं, जबकि आप सरकार के कर्तव्य और काम बिल्कुल ही भूल गए हैं। सरकार का काम हम नागरिकों के अधिकारों की गारंटी करना है। जब हम छात्र शिक्षा के अधिकार की मांग कर रहे हैं, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के छात्र सस्ती शिक्षा का हक मांग रहे हैं, अपने संस्थान पर अपना हक मांग रहे हैं, तब आपको अपनी सरकार का दायित्व और कर्तव्य याद नहीं आता। तब आपकी पुलिस इन छात्रों की बर्बर पिटाई करती है, छात्रों का खून बहाती है। जब ट्रांसजेंडर समुदाय दिल्ली में ही आपकी नाक के नीचे संसद के बगल में यह मांग करता है कि आपकी सरकार जो बिल ला रही है वह इस समुदाय के खिलाफ है, उससे इस समुदाय का शोषण और बढ़ेगा, तब आपको अपना कर्तव्य याद नहीं आता। तब आपको यह याद नहीं आता कि संविधान में साफ-साफ लिखा हुआ है कि जनता की मांग और आवाज को सुनना देश की चुनी हुई सरकार का पहला कर्तव्य है। We the people of India, ये जो भावना है कि यह सरकार जनता के लिए है, जनता के द्वारा है, ये चीज आप, बुनियादी चीज आप भूल जाते हैं। संविधान दिवस पर भी आप उसी संविधान की धज्जियां उड़ाते हैं जिसके आगे जब आप इस बार संसद में पहुंचे तो नतमस्तक होते हैं। आखिर कब तक मिस्टर प्राइम मिनिस्टर? देश की जनता भी सब देख रही है। हमें हर समय यह नहीं मानना चाहिए कि जो लोग देख रहे हैं, जो लोग अभी तक सड़कों पे नहीं उतरे हैं, उन तक चीजें नहीं पहुंच रही हैं। पहुंच रही हैं और इसका थोड़ा-थोड़ा असर कम से कम अगर आप इस समय देश का जो नक्शा है उसे उठाकर देखेंगे तब आपको दिखाई देगा कि कम से कम 17 से लेकर अभी तक कितना प्रतिशत जो वोट है वह आपका गया है, देश के किस-किस हिस्सों में जो आपका शासन था वह कम हुआ है। हमें ये ध्यान रखना है कि लोकतंत्र को बचाने की जो लड़ाई है वह सिर्फ जेएनयू, बीएचयू, अलीगढ़ या विश्वविद्यालयों में नहीं चल रही है, या सिर्फ किसान ही आंदोलन नहीं कर रहे हैं, या वे संस्थाएं जिन्हें सरकार खुल्लम खुल्ला बेच रही है उनके ही जो कर्मचारी हैं वे नहीं कर रहे हैं। बड़े पैमाने पर एक अनरेस्ट है, बड़े पैमाने पर एक बेचैनी है, जिस बेचैनी को देखते हुए कम से कम यह कहा जा सकता है कि देश की जनता को और लोकतंत्र को ठेंगे पर लेना कम से कम मिस्टर प्राइम मिनिस्टर आपको और आपकी सरकार को छोड़ देना चाहिए। हमारा आपसे आग्रह यही है कि आप भी देखते रहें न्यूज़ क्लिक, शेयर करिए खोज खबर, लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा पहुंचाइए, क्योंकि सच को जिंदा रखना हमारा और आपका दोनों का ही दायित्व है। शुक्रिया।